कौन सी स्टेट नंबर वन पे आती है? आप जवाब इसका गेस कर ही सकते होंगे। इसका जवाब है केरला।
अब कई लोग इस बात को सच भी मानेंगे क्योंकि Dhruv rathee ने आखिर जो बोल दिया है। ये जो आप वीडियो देख रहे हैं ये कोई फ़लस्तीन का नहीं है, ना कोई भी मुस्लिम देश का है, केरला का ये वीडियो है ये। नमस्कार दोस्तों, कभी कदार न्यूज़ वालों के अंदर इतनी इंसानियत आ जाती है कि पूरा धर्म ही चेंज कर देते हैं। मामला अफ्रीका के घाना का है, जिसमें बताया जा रहा है कि तिरसठ साल का पादरी ने बारह साल के नाबालिग बच्चे के साथ में शादी करी है। ये साफ तौर पे पादरी दिख रहा, आराम से कोई भी दिख के पहचान सकता है। Aaj tak ने जिस ट्विटर अकाउंट का लिंक ले करके ये न्यूज़ बनाई है उसमें भी यही फोटो है, लेकिन जब इन्होंने खबर छापी तो भैया ये फोटो लगा दी और लिख दिया कि तिरसठ साल के पुजारी ने बारह साल की लड़की को बनाया दुल्हन, शादी की आड़ में दिए गए अजीब तर्क। अब जब ये हेडलाइन वायरल हो गई तो भैया Aaj tak का बहिष्कार चालू हो गया। रैंडम चैनल नहीं बोला, लेकिन इसको कोई फर्क नहीं, जो हेडलाइन लिख दी है लिख दी, मतलब शब्द को चेंज नहीं कर रहे हैं। खबर तो डिलीट करने की बात ही नहीं करी जा रही है, लेकिन शब्द तक की को चेंज नहीं कर रहे हैं। इसी बीच में एक और वीडियो निकल के सामने आई है जिसमें आप ये देख सकते हैं, वीडियो पता नहीं कहाँ की है, जिसमें साफ तौर पे देख सकते हैं कि मौलाना साहब ज़बरदस्ती लड़की से शादी करा रहे हैं, ज़बरदस्ती सिग्नेचर करा रहे हैं, ज़बरदस्ती साइन करवा रहे हैं, ज़बरदस्ती। पहले तो नाम बताकर शादी करी जाती थी, लेकिन जैसे ही लोग जागरूक होने लग गए तो वो लोग नाम बदल के शादी करने लग गए, फंसाने लग गए, फिर बाद में अब ये उठा करके डायरेक्ट कर रहे हैं। संदेश खली की न्यूज़ के बारे में तो आपको मालूम चल चुका होगा, लेकिन आपको बता दूं कि अभी भी वहाँ पर शांति का माहौल नहीं है। तो संदेश खली के बाद शांति निकेतन से अब खबर ये आ रही है कि शेख हसन ने इनके मंदिर को तोड़ दिया, इनको मारा पीटा भी है, जिसमें टीएमसी का पार्षद भी शामिल है। तो आप लोग ऐसा बिल्कुल भी मत समझिए कि खबरें आप तक पहुंच गई और ये प्रोसेस अगर कानूनी तौर पे किया भी जा रहा तो सब कुछ शांति का माहौल हो गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। चीज़ें आज भी उसी तरीके से वहाँ के लड़के औरतें डरी हुई है। और ये तो खैर अभी की हाल ही की खबर है, मंदिर को ही तोड़ दिया। देश में सफाई करने का समय आ चुका है। ऑफिशियली तौर पे पुलिस की निगरानी में एक रैली निकाली गई है, जिसमें साफ तौर पे चिल्ला चिल्ला के ये बोला गया कि जितने भी दुकानदार हैं, अगर उनकी दुकान पे कोई बाहरी मुसलमान काम कर रहा है तो उसको जल्दी से जल्दी निकाले, अन्यथा उसके दुकान के बाहर पोस्टर लगाया जाएगा उसकी दुकान को बहिष्कार करने को लेकर और उसको कौम को गद्दार माना जाएगा। साथ ही साथ में शायद ऐसा भी हो सकता है अगर पुलिस इस रैली में साथ है तो कोई कानूनी कार्रवाई भी करी जा सकती है। तो मेरे हिसाब से तो खबर अच्छी है, आपका क्या कहना है ज़रूर बताएं। वैसे तो डॉक्टर को भगवान का रूप माना जाता है, लेकिन कुछ डॉक्टर हैवान निकल जाते हैं। मामला यूपी के बागपत का है, जिसमें बताया जा रहा है कि अस्पताल के कंपाउंडर दानिश की हैवानियत ऐसे सामने आई है जिसमें जो नाबालिग बच्ची थी वो अपना इलाज करवाने के लिए आई थी, लेकिन उसने लड़की के साथ अश्लील हरकतें करी, पेट पर हाथ फेरा, गले पर किस करी। ऐसे ऐसे हैवान लोग हॉस्पिटल में घुसे पड़े हैं। कब तक किस किस का बहिष्कार करें? अब लोग कहेंगे कि भाई हॉस्पिटल में जाना बंद कर दे क्या? तो नहीं, ये काम केवल उन हॉस्पिटल वाले का है जो लोग ऐसे लोगों को भर्ती करते हैं। जैसे ये खबर आप सामने आए तो ऐसे लोगों को तुरंत निकालना चाहिए। फिलहाल जो इस केस में कार्रवाई करी जा रही है। बाकी इतना ही कहूँगा कि जितना हो सके ऐसा डॉक्टर का बहिष्कार करो। अगर हॉस्पिटल में जाते हो तो जिनके तरफ से भर्ती कराए जाते हैं उनको इन जैसों पे कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए, तुरंत निकाल देना चाहिए और जेल भेज देना चाहिए। अब लास्ट की खबर उनके लिए जो भटके हुए दलित है बेचारे, अपने भाई क्या करें, मजबूरी में उनके लिए साथ देना ही पड़ता क्योंकि अपने ही भाई हैं। खबर ये आ रही है कि दलित लड़की को बनाया आयशा, जबरन खिलाया मांस। अब कई लोग कहेंगे ना मांस तो खा सकते हैं, भाई वो नहीं खाते थे, ज़बरदस्ती खिलाया गया है, ठीक है। कितना भाईचारा निभाओगे तुम लोग उससे। और रोजा रखने से किया इनकार तो पीट पीट कर लहू लुहान कर दिया। और ये सब कुछ कैद करके हो रहा था, सात महीने से कर रखा था कैद। आवाज़ उठाओ यार, थोड़ा एक किस विस लेना बंद करो, सच्चाई का साथ दो। अब कई दलित भाई इस खबर को सुनने के बाद भी इग्नोर कर देंगे, कहेंगे हमारे यहाँ की लड़की थोड़ी ना दलित होगी होगी, लेकिन कुछ ना कुछ तो गड़बड़ किया होगा। तो उन सभी से केवल इतना ही कहना चाहूँगा, समय का इंतज़ार करो, आप पर ज़रूर आएगा, क्योंकि जितना जिसके जो करीब रहता है सबसे पहले वही शिकार होता है। नमस्कार।
तो इस वीडियो को 100 लोगों को फॉरवर्ड कीजिए।